हाय फ्रेंड, आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है बहुत ही ख़ास वीडियो, क्योंकि आज के वीडियो में मैं बात करूंगा इंडिया की 2023 की फुल शेड्यूल के बारे में, Asia Cup से लेके ऑस्ट्रेलिया सीरीज़, ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ से लेके Asian games, Asian games से लेके world cup, world cup से लेके ऑस्ट्रेलिया सीरीज़, ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ से लेके साउथ अफ्रीका का सीरीज़, और ये सीरीज़ कौन सा मैदान पे होगा, कितना बजे से स्टार्ट होगा, और ये T20 है या फिर ODI है, full schedule, date, time table सब के बारे में बात करेंगे आज के वीडियो में। तो आज का वीडियो आप लोग अपने मोबाइल पर सेव करके रख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो घंटा का बटन है उसको भी दबा दीजिए ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इंडिया अभी खेल रहे हैं आयरलैंड सीरीज़, और आयरलैंड सीरीज़ ख़त्म होते ही इंडिया जाएगी डायरेक्ट Asia Cup खेलने के लिए। जो Asia Cup का ग्रुप स्टेज का मैच है वो है पहला मैच इंडिया का 2 सितंबर को पाकिस्तान के साथ, जो खेला जाएगा शाम को 3 बज के कैंडी में। इसके बाद इंडिया का दूसरा मैच है ग्रुप स्टेज का 4 सितंबर को, वो खेला जाएगा नेपाल के साथ, वो भी खेलेगा कैंडी में, वो भी स्टार्ट होगा शाम को 3 बज के। इसके बाद होगा सुपर 4 का मैच, जो अगर इंडिया सुपर 4 में उठता है तो 10, 12 और 15 सितंबर को सुपर 4 का मैच खेला जाएगा, जो खेला जाएगा कोलंबो में, और वो मैच भी सब स्टार्ट होगा 3 बज के। इसके बाद अगर इंडिया फाइनल में उठता है तो इंडिया का फाइनल का मैच है 17 सितंबर को, जो खेला जाएगा कोलंबो में, वो भी शाम को 3 बजे से स्टार्ट होगा। इसके बाद इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच 3 ODI series खेला जाएगा, जो होगा 22 सितंबर को, जो खेला जाएगा मोहाली में 1:30 पे। दूसरा होगा 24 सितंबर को, जो खेला जाएगा इंदौर में, वो भी 1:30 पे। तीसरा होगा 27 सितंबर को, वो खेला जाएगा राजकोट में, वो भी होगा 1:30 पे। इसके बाद इंडिया जाएगा Asian games खेलने के लिए, जो स्टार्ट होगा 5 अक्टूबर से, और इंडिया का पहला मैच होगा जो क्वालिफाई करेगा उसके साथ इंडिया वर्सेस क्वालिफायर, जो होगा चाइना की हुआंगहो में 2:30 पे। इसके बाद इंडिया अगर सेमीफाइनल में उठता है Asian games में तो 6 अक्टूबर को इंडिया को फिर से मैच पड़ सकता है। और इसके बाद अगर फाइनल में उठता है तो फाइनल का जो मैच होगा Asian games का वो होगा 7 अक्टूबर को, वो भी होगा हुआंगहो में। इसके बाद स्टार्ट हो जाएगा world cup, जो होगा इंडिया में।
तो इंडिया का जो पहला मैच होगा world cup का वो होगा 8 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के साथ, वो होगा चेन्नई में, जो स्टार्ट होगा 2 बजे से। इसके बाद इंडिया का दूसरा मैच होगा 11 अक्टूबर को, वो होगा अफगानिस्तान के साथ, वो होगा दिल्ली में, जो स्टार्ट होगा 2 बज के। इसके बाद 14 अक्टूबर को इंडिया खेलेगी पाकिस्तान के साथ, जो होगा अहमदाबाद में, वो भी स्टार्ट होगा 2 बजे से। इसके बाद 19 अक्टूबर को इंडिया का मैच होगा बांग्लादेश के साथ, वो होगा 2 बजे से पुणे में। इसके बाद इंडिया का 22 अक्टूबर को खेलेगा न्यूजीलैंड के साथ, जो होगा धर्मशाला में। इसके बाद 22 अक्टूबर के बाद 29 अक्टूबर को इंडिया खेलेगी इंग्लैंड के साथ, जो होगा लखनऊ में, वो भी स्टार्ट होगा 2 बजे से। इसके बाद 2 नवंबर को खेलेगा इंडिया श्रीलंका के साथ, जो होगा मुंबई में, वो भी स्टार्ट होगा 2 बजे से। इसके बाद इंडिया का मैच स्टार्ट होगा 5 नवंबर को, जो होगा साउथ अफ्रीका के बीच, वो होगा कलकत्ता में 2 बजे से। इसके बाद 12 नवंबर को इंडिया खेलेगी नीदरलैंड्स के साथ, वो होगा बेंगलुरु में, जो स्टार्ट होगा 2 बजे से। इसके बाद जो सेमीफाइनल है वो होगा 15 और 16 नवंबर। अगर इंडिया सेमीफाइनल में उठता है या तो 15 नवंबर को पड़ेगा या फिर 16 नवंबर को होगा, जो होगा एक मैच होगा मुंबई में और एक मैच होगा कलकत्ता में। इसके बाद 19 नवंबर को होगा फाइनल। अगर इंडिया फाइनल में उठता है तो भी स्टार्ट होगा मैच 2 बजे से और वो होगा अहमदाबाद में। इसके बाद world cup ख़त्म होने के बाद इंडिया खेलेगी ऑस्ट्रेलिया के साथ T20 series, जो होगा 5 मैचों का, और वो होगा 23 नवंबर को, जो होगा विशाखापत्तनम में। इसके बाद होगा 26 नवंबर को, जो होगा तिरुवनंतपुरम में। इसके बाद होगा 28 नवंबर को, जो होगा गुवाहाटी में। और इसके बाद होगा 1 दिसंबर को, जो होगा नागपुर में। इसके बाद होगा 3 दिसंबर को, जो होगा हैदराबाद में। और सभी मैच जो है वो स्टार्ट होगा 7 बजे शाम को। इसके बाद इंडिया डायरेक्ट चला जाएगी साउथ अफ्रीका, जहां पे इंडिया खेलेगी 3 T20 series और 3 ODI series. जो होगा इंडिया का पहला T20 series वो होगा 10 दिसंबर को, जो खेला जाएगा डरबन में। इसके बाद होगा इंडिया का दूसरा T20 series south Africa के साथ, वो होगा कैनबरा में। इसके बाद होगा तीसरा T20 series south Africa के साथ, जो होगा जोहानिसबर्ग में। इसके बाद होगा इंडिया का ODI, first ODI होगा 17 दिसंबर को, जो होगा जोहानिसबर्ग में। इसके बाद होगा दूसरा ODI series जो होगा 19 दिसंबर को, वो होगा कैनबरा में। इसके बाद इंडिया का थर्ड ODI होगा पारल में, जो होगा साउथ अफ्रीका के साथ 21 दिसंबर को। इसके बाद 26 दिसंबर से 30 दिसंबर को इंडिया का पहला टेस्ट होगा, वो होगा सेंचुरियन में। और इसके साथ ही 2023 का जो फुल शेड्यूल है वो भी इंडिया का ख़त्म होता है। अगर आप लोगों को 2024 का भी फुल शेड्यूल चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बोलिए। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो घंटे का बटन है उसको भी दबाना मत भूलिए।